तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे sound generation in loud speaker. तो ये जो loudspeaker है इसके अंदर sound का प्रोडक्शन कैसे होता है या sound का जनरेशन कैसे होता है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ये loudspeaker दिखता कैसे है, देखिए थ्री डायमेंशनल में। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर loudspeaker कैसे दिखता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर होती है एक स्क्रीन, ये स्क्रीन होती है ऐसे, ठीक है, एक स्क्रीन होती है। और दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है एक मैग्नेट होता है, ये रेड कलर का जो दिखा रहा हूँ मैं आपको, देखिए ये एक मैग्नेट है, ठीक है, ओके, ये मैग्नेट है। और उसके आगे दोस्तों ऐसे ये कोन टाइप एक शेप होता है और यहाँ पर होती है एक स्क्रीन, ठीक है। अब दोस्तों ये loudspeaker क्या करता है, यहाँ पर sound का प्रोडक्शन करता है। तो sound का प्रोडक्शन करने के लिए क्या वाइब्रेट होगा यहाँ पर दोस्तों, ये जो स्क्रीन है ना, ये स्क्रीन वाइब्रेट होगी। ये स्क्रीन जो है, ये स्क्रीन ऐसे वाइब्रेट होगी और sound का प्रोडक्शन होगा। जैसे कि पिछले कुछ वीडियोज़ में हम देख चुके हैं कि कुछ भी अगर वाइब्रेट करता है तो sound प्रोड्यूस होगा। तो यहाँ पे दोस्तों क्या, क्या वाइब्रेट कर रहा है, यहाँ पे ये स्क्रीन वाइब्रेट कर रही है, ठीक है। ये स्क्रीन अगर वाइब्रेट करेगी तो sound प्रोड्यूस होगा। और यहाँ पे ये स्क्रीन वाइब्रेट करने के लिए इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज़ किया जाता है। तो करंट यहाँ पे इसके अंदर कहाँ से जाता है, तो वायर होती है दोस्तों, ठीक है, ओके। और माइक जो होता है ना हमारा माइक्रोफोन, ओके, ये माइक्रोफोन से करंट अंदर जाता है, ओके। और दोस्तों ये जो स्क्रीन है ये वाइब्रेट करती है और, और sound प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये loudspeaker का काम क्या है दोस्तों, loudspeaker का काम क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है उसको sound एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। यहाँ से माइक में से क्या गया दोस्तों, करंट अंदर गया ना, करंट अंदर गया मतलब क्या, इलेक्ट्रिकल एनर्जी अंदर गई। तो ये जो loudspeaker है ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कन्वर्जन किस में करता है, यहाँ पे sound में करता है, ठीक है, okay. So electrical energy is converted into sound energy in this loudspeaker. तो थ्री डायमेंशन में तो ये loudspeaker ऐसे दिखता है दोस्तों। अगर इस loudspeaker को आप बीच में से कट कर दो, ठीक है, और उसकी डायग्राम निकालो तो ये डायग्राम कुछ ऐसे दिखेगी आपको। यहाँ पर देखिए ये डायग्राम कुछ आपको ऐसे दिखेगी, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों इसका कंस्ट्रक्शन समझते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो डायग्राम है दोस्तों, एज्यूम करिए कि ये loudspeaker को बीच में से कट किया गया है, ठीक है, और यहाँ पर ये डायग्राम निकाली गई है। ये टू डायमेंशनल डायग्राम है और ये थ्री डायमेंशनल डायग्राम है, ठीक है। तो निकालने के इसे फिर से एक बार बताता हूँ मैं, देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर। तो सबसे पहले तो इसके अंदर होता है एक मैग्नेट, ठीक है, ये एक मैग्नेट है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर होता है एक मैग्नेट, तो ये एक मैग्नेट है, ये एक परमानेंट मैग्नेट है, ठीक है, ये एक परमानेंट मैग्नेट है, ठीक है। अब दोस्तों ये परमानेंट मैग्नेट के ऊपर जो बीच में का पार्ट है ना, इसके ऊपर देखिए ये स्क्रीन को इस तरीके से प्लेस किया जाता है। ये स्क्रीन है जो वाइब्रेट होने वाली है, तो ये स्क्रीन जो है, ठीक है ना, ये जो स्क्रीन है, ये स्क्रीन ऐसे दिखेगी आपको, तो ये जो स्क्रीन है आगे पीछे कर सकती है इस मैग्नेट के ऊपर, ओके, ठीक है। और यहाँ पे ये इसका सपोर्ट है, ठीक है। ये स्क्रीन जो है ग्रीन कलर की, ये आगे पीछे मूव होगी। अब दोस्तों ये स्क्रीन जो है, ये स्क्रीन आगे पीछे क्यों कर रही है, उसके पीछे क्या कारण है देखिए। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो स्क्रीन का ये वाला पार्ट है ना, यहाँ पे एक कॉइल रखी गई होती है, ठीक है। ये कॉइल मतलब देखिए स्प्रिंग जैसी होती है ना हमारी स्प्रिंग, स्प्रिंग जैसी ये कॉइल है, ठीक है। ये देखिए ये ऐसे स्प्रिंग नहीं होती क्या, ठीक है, ये ऐसी स्प्रिंग जैसी एक कॉइल इस स्क्रीन के ऊपर ऐसे वाउंड की गई है और इस कॉइल को कनेक्ट कर दिया गया है माइक के साथ, ठीक है। अब दोस्तों ये जो कॉइल है, इस कॉइल की खासियत क्या है कि इस कॉइल के अंदर से अगर करंट फ्लो करेगा ना, ये जो कॉइल है इस कॉइल के अंदर से अगर करंट फ्लो करेगा तो ये कॉइल मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, ये इसकी खासियत है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो कॉइल है ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है बोल सकते हो आप यहाँ पर, क्योंकि इसके अंदर से करंट फ्लो होने पर ये मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, ठीक है। तो ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है और ये एक परमानेंट मैग्नेट है। अब जैसे कि हमें पता है दोस्तों परमानेंट मैग्नेट को दो पोल्स होते हैं, तो मान लेते हैं ये नॉर्थ पोल है और इधर का जो है ये साउथ पोल है, ये साउथ पोल है, इस साइड का ये जो है ये साउथ पोल है और ये नॉर्थ पोल है, ठीक है। अब जब दोस्तों माइक से करंट जाएगा ना अंदर, ये माइक से जब करंट इसके अंदर जाएगा इस कॉइल के अंदर, ठीक है, तो ये भी मैग्नेट की तरह बिहेव करेगी। तो इस मैग्नेट की भी दो पोल्स होंगे दोस्तों, नॉर्थ और साउथ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या होता है कि ये साउथ और नॉर्थ पोल परमानेंट मैग्नेट नहीं है, इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो करंट जाएगा उस पर डिपेंड है कहाँ पर कौन सा पोल तैयार होने वाला है, ठीक है। तो ये पोलैरिटी चेंज होती रहती है, कभी यहाँ पर नॉर्थ बनेगा, कभी साउथ बनेगा, कभी यहाँ पर नॉर्थ बनेगा, कभी साउथ बनेगा, ठीक है। ये उसकी खासियत है इलेक्ट्रोमैग्नेट की कि पोल चेंज होते रहते हैं। तो अब दोस्तों परमानेंट मैग्नेट का साउथ पोल इधर है और इलेक्ट्रोमैग्नेट का अगर साउथ पोल यहाँ पे आ गया तो ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे, साउथ पोल साउथ पोल एक दूसरे से दूर भागते हैं ना, ठीक है। तो ये कॉइल उधर जाएगी और उधर जाते वक्त ये स्क्रीन को भी लेके उधर जाएगी, ठीक है, ओके।
अब, अब मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पर नॉर्थ पोल आया, ठीक है, नॉर्थ पोल आया तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर ये साउथ पोल और नॉर्थ पोल एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये कॉइल इधर खींची चली आएगी इस मैग्नेट की तरफ, तो खींचे चले आते वक्त क्या करेगा, ये स्क्रीन को भी इधर लेके आएगा। तो इस वजह से दोस्तों ये जो स्क्रीन है ये ऐसे ऐसे मूव करेगी, ये पोलैरिटी चेंज होती रहती है, साउथ नॉर्थ नॉर्थ साउथ, ये इस करंट के ऊपर डिपेंड है जो माइक, माइक से आ रहा है, ठीक है। फिर से एक बार समझिए दोस्तों, देखिए क्या है, बहुत ही आसान है। ये loudspeaker का कंस्ट्रक्शन देखिए, यहाँ पर दोस्तों होता है एक मैग्नेट, ये ब्लू कलर का एक मैग्नेट है, ठीक है, ये परमानेंट मैग्नेट है। परमानेंट मैग्नेट को दो पोल्स होते हैं, मान लेते हैं ये नॉर्थ पोल है और इधर का जो है साउथ पोल है, ठीक है। अब दोस्तों ये मैग्नेट का जो सेंटर वाला पार्ट है वहाँ पर ये ग्रीन कलर की जो स्क्रीन है वो ऐसे प्लेस की गई होती है, और इस स्क्रीन के ऊपर दोस्तों एक कॉइल यहाँ पर वाउंड की गई होती है जो माइक से कनेक्टेड है, मतलब माइक से जो करंट आएगा वो कॉइल में ऐसे घूमेगा, ठीक है। और ये कॉइल की क्या खासियत होती है, जब इसके अंदर से करंट फ्लो होता है तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, और ऐसा मैग्नेट जिसके पोल चेंज होते रहते हैं, ठीक है। कभी यहाँ पे साउथ पोल बनेगा, कभी नॉर्थ बनेगा, ठीक है, कभी यहाँ पे साउथ बनेगा, नॉर्थ बनेगा, ऐसे ये पोल चेंज होते रहते हैं। वो पोलैरिटी जो चेंज होती है वो इस करंट के ऊपर डिपेंड होती है। और एक चीज़ हमें पता है दोस्तों, अगर साउथ साउथ पोल एक दूसरे के करीब आ गए तो दोस्त एक दूसरे को क्या करेंगे, वो रिपेल करेंगे, दूर जाएँगे। और साउथ और नॉर्थ पोल एक दूसरे के करीब आए तो क्या होंगे दोस्तों, ये दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो इसके वजह से ये जो कॉइल है ये क्या करती है, ये करंट फ्लो होने के बाद ये ऐसे ऐसे मूव करेगी, ठीक है, डिपेंड ऑन पोल कौन से प्रोड्यूस हो रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। तो ये कॉइल अगर ऐसे ऐसे प्रोड्यूस होगी तो ये स्क्रीन के साथ उधर मूव करेगी, तो ये स्क्रीन भी ऐसे ऐसे मूव होगी, ठीक है। तो ये स्क्रीन अगर ऐसे ऐसे मूव हो रही है तो यहाँ पे दोस्तों sound प्रोड्यूस होगा, ऐसे sound प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो ये डायग्राम आपको निकालनी है, अगर sound generation in loudspeaker पूछते हैं तो ये डायग्राम आपको निकालनी है यहाँ पर, ओके। तो दोस्तों ये जो मैग्नेट है, इस मैग्नेट का शेप यहाँ पर इमेजिन नहीं हो रहा है, तो मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ। देखिए ये मैग्नेट एक्चुअली में कैसा है, देखिए ये मैग्नेट जो है एक्चुअल में ऐसा है, ये ऐसा शेप है इसका, देखिए ऐसा शेप है, ठीक है, ऐसा शेप है, ओके। तो ये जो डायग्राम है, ये डायग्राम मतलब आपने इसको ऐसे कट किया हुआ है ना, ठीक है। तो कट करने के बाद ये ऐसे दिखेगा, ठीक है। तो कट करने के बाद देखिए ये कैसे दिख रहा है, ये कट करने के बाद ऐसे दिखेगा ना, यहाँ से ये ऐसे, फिर ये ठीक है, फिर ये ऐसे, फिर ये, ठीक है, ये ऐसे दिखेगा कट करने के बाद, ठीक है। ये पार्ट आपने कट किया ना उसको, ठीक है, तो कट करने के बाद ये आपको ऐसे दिख रहा है। और इसका जो सेंटर वाला पार्ट है, इस पार्ट के ऊपर ये स्क्रीन प्लेस है, उसके ऊपर दोस्तों यहाँ पर कॉइल को वाउंड किया गया है जो माइक से कनेक्टेड है, ठीक है, ओके। तो अब अगर दोस्तों एग्जाम में पूछते हैं sound generation in loudspeaker diagram पूछते हैं तो ये डायग्राम आपको निकालनी है, ठीक है। और लिखना कैसे है, देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिखना है, loudspeaker is a device which converts electrical energy to sound energy. Loudspeaker एक ऐसा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को sound एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। आगे क्या लिखना है देखिए दोस्तों आपको, its construction is as shown in figure, मतलब उसका जो कंस्ट्रक्शन है वो ऐसा है, ठीक है। आगे देखिए, it consist of a permanent magnet, मतलब उसके पास एक परमानेंट मैग्नेट है, ये एक परमानेंट मैग्नेट है। फिर आगे क्या लिखना है दोस्तों, a coil is wound around this magnet and when a current flows through a coil this coil moves back and forth, मतलब एक कॉइल उसके ऊपर वाउंड की गई है और जब करंट उसमें से फ्लो होगा तो ये जो कॉइल है ये आगे और पीछे मूव करेगी, बैक एंड फोर्थ मूव करेगी, ठीक है। फिर आगे क्या लिखना है देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर, as the coil moves the conical screen attach to the coil also moves back and forth. तो अगर कॉइल आगे पीछे मूव करेगी तो ये जो स्क्रीन है ये स्क्रीन भी आगे पीछे मूव करेगी, ठीक है। फिर क्या होगा, this back and forth motion of a screen produces sound. ये जो back and forth motion screen का है ये sound प्रोड्यूस करने वाला है यहाँ पर, ठीक है। फिर आगे क्या लिखना है दोस्तों देखिए, the coil is connected to microphone, mic, mic जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये जो कॉइल है ये कॉइल माइक्रोफोन से कनेक्टेड है, जि-, जिस माइक से करंट आने वाला है उसके अंदर, ठीक है। फिर आगे क्या लिखना है देखो, देखिए दोस्तों, the movement of the coil depends on the current coming from the microphone. तो ये जो कॉइल है, कॉइल की मूवमेंट किस पे डिपेंड है, यहाँ से जो करंट जाने वाला है उस पर डिपेंड है, ठीक है। फिर आगे क्या लिखना है दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर, so by changing the current from mic different sound is produced. तो अलग-अलग sound प्रोड्यूस करने के लिए अलग-अलग वाइब्रेशन की ज़रूरत है। तो अलग-अलग वाइब्रेशंस कैसे प्रोड्यूस होंगे, यहाँ पे करंट चेंज करेंगे, माइक जो है उसका करंट चेंज करता है और यहाँ पर अलग-अलग मूवमेंट होती है और अलग-अलग sound प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब दोस्तों इसी कंसेप्ट के ऊपर कुछ क्वेश्चंस है एक्सरसाइज के अंदर, उसको हम यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है देखिए दोस्तों, question number one E exercise के अंदर का, in loudspeaker dash dash energy is converted into dash dash energy. तो यहाँ पे हम देख चुके हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पे loudspeaker क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी sound एनर्जी में प्रोड्यूस करता है ना, इलेक्ट्रिकल एनर्जी अंदर जाएगी, sound एनर्जी बाहर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या लिखना है दोस्तों, electrical energy is converted into what, sound energy. Okay, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, how sound is produced in human larynx and a loud speaker. तो ह्यूमन लैरिंग्स के अंदर और loudspeaker के अंदर, अंदर जो है sound कैसे प्रोड्यूस होता है, इसके बारे में हमें, हमें यहाँ पर लिखना है। तो ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पर हम लोग एक्सप्लेन कर चुके हैं loudspeaker के अंदर जो है कैसे sound प्रोड्यूस होता है, ये हम यहाँ पर एक्सप्लेन कर चुके हैं, ये आपको लिखना है। और ह्यूमन लैरिंग्स के अंदर दोस्तों sound कैसे प्रोड्यूस होता है वो भी ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, उसको आपको लिखना है, ठीक है। ओके, अब एक और थोड़ा सा पार्ट दोस्तों इसके अंदर बचा हुआ है जिसको कि हम नेक्स्ट वीडियो में, अ, देखेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और वीडियोज़ को शेयर करिए।